हेलो दोस्तों वेलकमोन माई यूड्यूब चैनल आपका हमारे चैनल में बहुत स्वागत है आज हम बात करेंगे कि किसी पेशेंट का दाट तूट गया और तूटने के बाद जो है उसका दात काला पड़ गया या फिर ब्राउन हो गया या और कोई सा डार्क कलर हो गया है व क्योंकि बेल का इकन को प्रेस करने से हमारी जो लेटेस्ट वीडियो आती रहेंगी वह आपको मिलती रहेंगी और आपको इसी तरह से हम इंफर्मेटिव वीडियो दे दे रहेंगे तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करने में कि जाता है स हमें support कीजिए और इसी तरह से आपके लिए informative लाइने एक तो चलिए हम बताते कि आपका काला क्यों पड़ता है काला पढ़ने के बाद उसका क्या है या काला पढ़ने से क्या-क्या नुक्सान हो सकते हैं तो देखिए क्या होता है कभी patient के चोट लगी वो गिर गया गिरने से सामने का दा टूट गया तूटने के बाद कि उसका रंग चेंज होने लगता है जब पेश il गिर हा था या या फिर गया अक्सिडेंट जो गया बाइक से किसी भी वजह से तांट तोट गया तांट तोटने पर उसने क्या-क्या थोड़ा दर्द हुआ और मेडिसीन ले लिए उसके लिए उसको जादा उसने एफर्ट नहीं लगाए या उसको ठीक नहीं कराया तो वह ऐसे ही छोड़ दिया अब जब उसको ऐसे ही कि वजह से वह दीरे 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 जो है वह खत्म होना शुरू हो जाती है मतलब नेक्रोज होना सुरू हो जाती है नेक्रोज मतलब होता है कि वह दात हमारा मरने लगता है मतलब नोन वाइटल होने लगता है जब वह दीरे दीरे नोन वाइटल होने लगता है तो क्या होता ह ब्राउन क्लर्रा हो दिखाई देने पर लगता है जिसकी वजह से सामने का पैपैरेंस ए पेशना कब भुछत ही घडल नजर आता पैशह लेखने में साहरा कम करने लगता है कि यौड बाछी है नजर नने ही अनər पालओ की अमधर विकल्ड थे सकाने वह एक्टिव हो जाती हैं अदर कि तरफ से दात को जो पतला होना लगती इस UP लेटophile हैं об दात के त best executive हो जाता है वह बाहर के दिखता है तो वो पिंक कलर का जो है दान दिखाई ही देता है और इस तरह के जो शैने एख दाते जब RCT की जाएगी, RCT करने के बाद उन पर crown लगा दिया जाए या फिर vineyards लगा दिया जाए, अगर crown या vineyards लगा दिया जाए, RCT करने के बाद यानि के रूट के अनल करने के बाद तो वो बिल्कुट ठीक हो जाता है, और आपका जो natural दात है, उसी के जैसा वो देखने में ल जी आपक đầu करने के बाद उसमें पर वो बिलीचिंग करते बिलीची के बिलीचिंग करें अबूर जात पर न कि अंदर 만들어 की, वो बेटेश होता है उसको जो है दात के crown वाले portion में अंदर की तरफ से उसमें रख दिया जाता है एक से दो हफते के लिए और अंदर यह उसके चुछ लेकिन जो आर्सी त्रीट दात होते हैं उनमें यह वाली ब्लीचिंग की जाती है और सोडियो पर परवुरेट से की जाएगी और सोडिय परवुरेट के साथ जो है और अच्छा रिजल्ट लाने के लिए उसको अगर मिक्स करके लगाएंगे तो रिजल्ट और जल्दी आता ह तो इस तरह से रंगे हुए दाथ को आप आपका डेंटिस्ट करेगा, everyone is dentist करता है तो अगर आपका दाथ तूट चुका है और उसका रगचेंज हो चुका है तो आप देर ना करें बिलकुल भी और देंटिस्ट के पास के consult करें और जो treatment वो आपको बता दे वो कीजिए RCT कराई या RCT कराने के वाद आप के बलगवाई है वो भी बहुत अच्छा option होता है और आपका दाथ पेरे जैसे हो जाता है फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए thank you take care और चैनल को subscribe